कहती है पारा 5 सूरा 9 तौबा आयत 28 पृष्ठ संख्या 516 कहती है, हे ईमान वालों, मुशरिक तो अपवित्र हैं। कौन? मूर्ति पूजा करने वाले, ये हिंदू, ये सनातनी, ये तो अपवित्र हैं। तो इस वर्ष के पश्चात ये मस्जिद हराम काबा के पास ना फटकने पाए, और यदि तुम्हें मोहताजी का भय हो तो अल्लाह ने चाहा तो जल्द ही वह अपने अनुग्रह से तुम्हें धनवान कर देगा। निसंदेह अल्लाह जानने वाला और तत्वदर्शी है। मतलब काबा के पास एक भी सनातन धर्मी नहीं फटकना चाहिए, और हमारे सनातन धर्मियों के मुख्य स्थानों के भीतर घुस के जो इनकी कब्रें बन गई, जो इनकी मज़ारें बन गई, जो इनके मकबरे बन गए, जो इनकी मस्जिदें बन गई, उसका क्या? सनातनी तो इतना सहिष्णु है। और मैं उन सनातनियों से कहता हूं जो मूर्ख लोग इनकी कब्रों पर जाकर के माथा टेकते हैं कि तुम किसी मुर्दे को अपने कंधे पर उठा करके जब शमशान घाट छोड़ने जाते हो तो आकर के 4 बार नहाते हो, और इन गधों की मजारों पर जिसमें मुर्दा दफन है उस पर चढ़ा हुआ प्रसाद बड़े चाव से खाते हो। तुम कितने मूर्ख हो, कितने हिपोक्रेट हो। अरे इनकी मजारों पर माथा टेकना बंद करो। ये सब वो आतंकवादी हैं जिन्होंने तुम्हारे पूर्वजों को मारा, जिन्होंने तुम्हारे पूर्वजों को लूटा, जिन्होंने तुम्हारे भारत की अस्मिता को तार तार किया, और तुम इनके ये कह रहे हैं कि हमारे काबा के पास ना फटकने पाए। और मक्का मदीना के कितने किलोमीटर पहले ये एक बोर्ड लगा है कि गैर मुस्लिम का प्रवेश वर्जित है, लेकिन हमारे सनातन धर्मियों के बड़े बड़े धार्मिक स्थानों के भीतर घुस के ये लोग मस्जिद बना रहे हैं। ज्ञानव्यापी ले लो, आपकी ईदगाह ले लो, कृष्ण जन्मभूमि, आपकी राम मंदिर राम जन्मभूमि ले लो। और हम इतने प्रेमी हैं, हम इतने सॉफ्ट हैं कि हम कह रहे हैं कोई बात नहीं, आपको हम एक अलग से जगह दे देंगे अयोध्या में, आप वहां पे अपनी मस्जिद बना लेना। और ये कह रहे हैं कि हमारी मस्जिद के पास, हमारी काबा के पास कोई फटकने ना पाए हिंदू।
अभी तो हमारे प्रधानमंत्री भी देश में सबसे बड़ा मस्जिद बना रहे हैं, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
अब इस पे क्या बोलें, अब ठीक है।
<laughs>
तो ऐसी ऐसी कई आयतें हैं, और लगभग लगभग कितनी आयतें हैं मैं आपको बता देना चाहता हूं। लगभग 24 ऐसी आयतें हैं जिसको दिल्ली के कोर्ट ने क्या कह करके संबोधित किया। हमारे मेट्रोपॉलिटन एक मैजिस्ट्रेट हुए दिल्ली के, ZS Lohat, वो इन 24 आयतों के लिए कहते हैं, मैं वो कोर्ट का फैसला पढ़ के सुना रहा हूं। quran मजीद की पवित्र पुस्तक के प्रति आदर रखते हुए उक्त आयतों के सूक्ष्म अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि ये आयतें बहुत हानिकारक हैं और घृणा की शिक्षा देती हैं। इनमें एक तरफ मुसलमानों और देश के शेष समुदायों के बीच मतभेद पैदा होने की संभावना है। ये मैं अगर गलत कह रहा हूं तो आप उठा करके देख लीजिएगा।
31/7 31 सातवां महीना और 1986 में ये फैसला आया था। और उसके बाद तो कितने मुकदमे, हाँ, दिल्ली के कोर्ट की तरफ।
दिल्ली के कोर्ट की तरफ से।